Hello everyone, welcome back to our channel STUDYMLT. I am Komal Sharma और आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, Cystic fibrosis Vs Asthma। अब ये Cystic fibrosis किस तरह की बीमारी है, क्या ये Asthma ही है और क्या Asthma Cystic fibrosis हो-, होता है, इन दोनों में डिफरेंस क्या है, सिमिलैरिटीज क्या है, चलिए इन सारी चीज़ों को डिटेल में जानते हैं। सबसे पहले जान लेना बहुत ज़रूरी है कि Cystic fibrosis की किस तरह की बीमारी है। तो ये एक तरह का inherited disease है। Inherited disease का मतलब होता है जो कि हमारे पेरेंट्स से हम में आया है, यानी कि मम्मी या फादर, मदर या फादर से बाय बर्थ बच्चे के अंदर आया है, तो उसको inherited disease बोलते हैं। और इस डिजीज़ में क्या कंडीशन होती है अब ये देखते हैं। जैसे यहाँ पे आपको लंग्स की फोटो नज़र आ रही होगी, यहाँ पे आप देख रहे हैं इसके अंदर म्यूकस की मेम्ब्रेन होती है। म्यूकस एक थोड़ा सा थिक स्टिकी म्यूकस होता है। उसका काम क्या होता है, हमारी बॉडी के अंदर अगर कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म आ रहा है जो हमें हार्म कर सकता है, उसको ट्रैप कर लेना और सीलिया की मूवमेंट की मदद से वो उसको आउट कर देता है, हमारी बॉडी में अंदर रहने नहीं देता, तो उसको ट्रैप करके आउट करने का काम होता है। अब इस कंडीशन में क्या होता है कि म्यूकस की मेम्ब्रेन जो हो जाती है वो बहुत ज़्यादा थिक हो जाती है और स्टिकी हो जाती है बहुत ज़्यादा, जिसकी वजह से क्या होता है मूव नहीं कर पाता। वो बैक्टीरिया को ट्रैप तो कर लेता है लेकिन वो मूवमेंट नहीं हो पाती है, जिस वजह से वहीं पर बैक्टीरिया रहेगा या कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म रहेगा और डिजीज़ कॉज करना स्टार्ट करेगा, जिसकी वजह से हमारे लंग्स, डाइजेस्टिव ट्रैक्ट और कई सारे ऐसे ऑर्गन्स हैं जिसकी में इस तरह के डिसऑर्डर्स या फिर डिजीज़ फैलने लगती है। अब इसमें, इसके बारे में थोड़ा और डिटेल में जानते हैं। पीपल, कुछ ऐसे लोग जो कि Cystic fibrosis से पीड़ित हैं, उनकी बॉडी में म्यूकस जो होगा मेम्ब्रेन वो बहुत ही ज़्यादा थिक और स्टिकी हो जाता है, जो कि हमारे एयरवेज को ब्लॉक कर देता है। एयरवेज ब्लॉक होंगे तो क्या होगा, लंग्स डैमेज होने के चांसेस रहेंगे। क्यों? क्योंकि उसके अंदर जर्म्स ट्रैप है, यानी कि हमारी जो म्यूकस मेम्ब्रेन है उसके अंदर जर्म्स ट्रैप्ड है और वो मूव ही नहीं कर पा रहे हैं इधर उधर, तो जर्म्स तो वहाँ पे ग्रो कर जाएँगी, जिसकी वजह से इन्फेक्शन और फैलेगा और उस पर्टिकुलर जगह पे वहाँ पे पूरा डिसीज कॉज करके वहाँ पे हार्म करेगा। अब ये होता कैसे है, यहाँ पे आपको एक पिक्चर नज़र आ रही होगी, क्रोमोसोम नंबर सेवन में एक CFTR नाम का जीन प्रेजेंट होता है। अब ये जीन का काम क्या है, ये जीन रिस्पॉन्सिबल होता है एनकोड करने के लिए एक CFTR नाम के प्रोटीन को। CFTR क्या है, Cystic fibrosis transmembrane conductance regulator protein. अब स्पेशली इस प्रोटीन का काम क्या है, तो इस प्रोटीन का काम होता है हमारी बॉडी में जो भी कुछ सोडियम, आ, आयंस, वाटर, इनकी मूवमेंट को कराना, यानी कि इन और आउट। प्रोटीन एक तरह का आयन चैनल का काम करते हैं हमारी बॉडी में। मान लीजिए कुछ भी क्लोराइड है, सोडियम है, अगर हम इनटेक कर रहे हैं तो वो कहाँ अंदर जाएँगी, कब बाहर जाएँगी, उसका मूवमेंट कराता है। अब इसी में इस तरह की कुछ म्यूटेशंस हो जाती हैं, इस CFTR gene में कुछ तरह की म्यूटेशन हो जाती है जो कि CFTR protein को एनकोड प्रॉपर नहीं कर पाता, जिस वजह से ये परफॉर्म प्रॉपर नहीं करती है और म्यूकस के अंदर काफ़ी ज़्यादा सोडियम या क्लोराइड की कंसंट्रेशन बढ़ जाती है, जो कि उसको थिकी और स्टिकी बना देती है। थिक और स्टिकी बन जाएँगे तो वो हार्मफुल होगा। अब कौन कौन से ऑर्गन अफेक्टेड होते हैं एक बार देख लेते हैं। लंग्स अफेक्टेड होगा, पेंक्रियास अफेक्टेड होंगे, लिवर, इंटेस्टाइन एंड किडनी। ये कुछ ऑर्गन्स हैं जिसकी वजह से अफेक्ट होने लगते हैं। अब इसको एक वीडियो के माध्यम से समझते हैं। यहाँ पे वीडियो आपको दिख रहा होगा, ये एक एयरवेज है, ठीक है। हमारी बॉडी के अंदर यहाँ पे आपको म्यूकस की मेम्ब्रेन नजर आ रही है, ये अभी थिन है म्यूकस की मेम्ब्रेन, अब ये एकदम थिक हो गई। अब यहाँ पे देखिए थिक हो जाएगी तो क्या होगा, ये ट्रैप कर लेगी माइक्रो ऑर्गेनिज्म को, लेकिन यहाँ पे तो स्पेस ही नहीं बच रहा है, तो ये मूव नहीं कर पा पाएगी। मूव नहीं करेगी तो वहीं पे बैक्टीरिया या कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म ग्रो करेंगे और डिजीज कॉज करेंगे। अब क्या, अब इसमें क्या होता है, डिजीज कॉज करेंगे, इस तरह की एयरवेज में ब्लॉक हो जाएंगी तो वहाँ पे कई तरह के सांस लेने में वहाँ पे दिक्कतें होती हैं, लोग हाँफने लगते हैं, दौड़ नहीं पाते। और ये सारी कंडीशन तो आपने Asthma में भी देखी है, तो क्या Asthma Cystic fibrosis same है? नहीं। चलिए जानते हैं किस तरह से दोनों अलग हैं। सबसे पहले Cystic fibrosis के बारे में अभी हमने जाना, ये एक जेनेटिक डिसऑर्डर है जो कि म्यूटेशंस की वजह से होता है, CFTR gene में म्यूटेशंस की वजह से। और CFTR gene क्या है, वो रिस्पॉन्सिबल होती है प्रोटीन को रेगुलेट करने के लिए, जो कि हमारी बॉडी में सॉल्ट वाटर का मूवमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा। अब CFTR यानी कि Cystic fibrosis basically ये डिजीज़ कैसे डायग्नोज होती है, ये अर्ली चाइल्डहुड में ही डायग्नोज हो जाती है, क्योंकि ये इनहेरिटेड है तो बच्चे जब पैदा होते हैं उसी टाइम पे अगर आप डायग्नोज करेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि ये फॉल्टी जीन मदर या फादर के अंदर अगर कोई CFTR gene mutated है, फॉल्टी है और वो फॉल्टी जीन बच्चे में आया है तो बच्चे को CFTR gene जो मिलेगा वो फॉल्टी मिलेगा और तो उसको Cystic fibrosis होने के चांसेस रहते हैं। अब Asthma में क्या होता है, Asthma क्या है, एक इस तरह का कंडीशन है, allergic condition, immune mediated condition है, जिसके अंदर इन्फ्लेमेशन हो जाती है एयरवेज में। अब यहाँ पे भी इन्फ्लेमेशन हो रही है, जिस वजह से सांस लेने में दिक्कत आएगी, दौड़ नहीं सकते हैं, सांस फूलने लगती है, कई तरह की इस तरह की प्रॉब्लम आती है। तो ये दोनों सेम कैसे नहीं है? इसका मतलब ये कंडीशन सेम है मगर डिजीज अलग है। Asthma एक तरह का इस तरह का कंडीशन है जो कि बाय बर्थ नहीं होता। कई बार ऐसा होता है कि कुछ तरह के एलर्जेंस हैं, इरिटेंट्स हैं और एक्सरसाइजेस हैं जिसकी वजह से ये वहाँ पर प्रोड्यूस हो जाता है। Asthma आपकी किसी भी लाइफ में एज में वहाँ पर डेवलप हो सकता है, ज़रूरी नहीं बाय बर्थ ही ये डेवलप हो, एडल्टहुड में हो या इस तरह से। और ये डायग्नोस भी हो सकता है इजीली, मेडिकल हिस्ट्री आपको देखना रहता है, लंग फंक्शन टेस्ट से डायग्नोस किया जा सकता है। तो ये दोनों का मतलब ये है कि जिस भी पर्सन को CFTR है उसको Asthma होगा। It means कि उनकी एयरवेज ब्लॉक होंगी तो उनको इस तरह के कंडीशंस आएंगे, मगर ज़रूरी नहीं कि जिनको Asthma है उनको CFTR भी हो।
क्लियर? अब इसके बारे में थोड़ा सा डायग्नोसिस पढ़ लेते हैं कि डायग्नोसिस किस तरह से होता है CFTR gene का, यानी कि Cystic fibrosis का। न्यूबॉर्न स्क्रीनिंग के लिए हम थोड़ा सा ड्रॉप ऑफ ब्लड लेते हैं बाय हील प्रिक मेथड। अब हील प्रिक करने के बाद एक स्पेशल कार्ड होता है क्यू थ्री कार्ड। अब इसमें हम थोड़ा सा ब्लड का ड्रॉप डाल देते हैं। उस कार्ड के अंदर पहले से काफ़ी सारी कंपोनेंट्स प्रेजेंट होते हैं, चीज़ें जिसके मदद से हमें वहाँ पे पता चल जाता है। स्वेट टेस्ट करके हम पता लगा सकते हैं। स्वेट टेस्ट में क्या होता है, क्लोराइड का अमाउंट चेक किया जाता है, जिससे पता चलेगा कि बॉडी में कितना ज़्यादा स्वेट जो है उसके अंदर क्लोराइड का अमाउंट है, यानी कि प्रॉपर CFTR gene नहीं वर्क कर रहा है तभी तो क्लोराइड का अमाउंट ज़्यादा है। कुछ जेनेटिक टेस्ट होते हैं, ब्लड सैंपल्स का टेस्ट किया जाता है जीन्स को चेक करने के लिए, lung function test and sputum culture test. I hope इस वीडियो में आपको Cystic fibrosis disease के बारे में क्लैरिटी मिली होगी और आपको पता चला होगा कि Asthma और Cystic fibrosis दोनों ही अलग-अलग डिजीज़ हैं। Thanks for watching. I hope you liked the video. Don't forget to subscribe the channel. Thank you.